कि है लो दोस्तों अगर आप आपना it के अंदर बनाना चाहते तो ज़ल्दी से ज़ल्दी मेरा YouTube चैनल को सस्क्राइब करने के लिए YouTube उपन कीजेगा आया आपश्रिच बार में वी सेस मलिक टाइप कीज़ेगा तो सबसे पहले मेरा चैनल का ही आपको लिंक दिखाई देगा चैनल पर आने के बाद यहाँ पर सस्क्राइब पर क्लिक कीज़ेगा और अल नौटिफिकेशन को चेक माक कीज़े सेव ताकि सारे नौटिफिकेशन आपको डिस्पले हो जब भी मैं कोई भी अपनी नई वीडियो अपलोड करो अब सस्क्राइब करने के बाद यहाँ पर प्लेलिस्ट पर क्लिक कीज़ेगा और यहाँ पर विंडोस अवर 2012 की हिंदी में वीडियो देख सकते हैं जोगी 126 है CCNA स्विचिंग 41 CCNA राउटिंग 72 यह बहुत सारे वीडियो दोस्तों मेरा चैनल यह है वे वर्ल्ड का सबसे बड़ा चैनल है विंडोस अवर 2012 की वीडियो दोस्तों मेरा नाम इसेस मलिक है इस वीडियो में हम लोग RHEL 6 और RHEL 7 के बीच में डिफरेंस को डिसकस करने वाले हैं देखे दोस्तों यह एक ऐसा कोशन है जब आप किसी भी कंपनी के अंदर Linux Operating System हम से related interview देने जाते हैं तो 99% यह आप से पोचा जाएगा कि Linux Operating System 6 और 7 के बीच में क्या डिफरेंस है तो आज हम लोग उसी कोशन का answer डिसकस करने वाले हैं काफी पार बहुत सारे candidate ऐसे होते हैं जो यह just explain करते हैं इस कोशन का answer की RHEL 6 जो है वो पहले आये था RHEL 7 बाद में आये था लेकिन कोई भी technical difference वो बंदा explain नहीं कर पाता है तो दोस्तों अभी हम लोग उसी कोशन के बारे में discuss करने वाले हैं जो आपका interview के अंदर सबसे ज्यादा पूछे जाना वाला कोशन है वो है difference between RHEL 6 and RHEL 7 तो सबसे पहला जो difference है दोस्तों वो है default file system का दोस्तों RHEL 6 के अंदर हम लोग जब भी किसी भी partition को format करते थे तो उसके लिए हम लोग use करते थे ext4 file system लेकिन दोस्तों RHEL 7 के अंदर एक नया file system introduce किया गया that is xfs file system next difference जो है kernel version RHEL 6 के अंदर हम लोग kernel का version यूज करते थे 2.6 लेकिन RHEL 7 के अंदर हम लोग kernel का version यूज कर रहे हैं 3.1 second आता है genome version genome का हम लोग RTL 6 के अंदर version 2 यूज कर रहे हैं लेकिन RHEL 7 के अंदर हम लोग genome का 3.8 version यूज कर रहे हैं next है KDE version RHL 6 के अंदर हम लोग KD का 4.1 वर्जन यूज़ कर रहे हैं लेकिन RHL 7 के अंदर हम लोग 4.6 वर्जन यूज़ कर रहे हैं NFS वर्जन RHL 6 के अंदर हम लोग NFS वर्जन 2 यूज़ करते हैं लेकिन RHL 7 के अंदर हम लोग NFS का 4 वर्जन यूज़ कर रहे हैं Samba version, इस RHL 6 के अंदर हम लोग Samba का 3.6 version यूज कर रहे हैं, लेकिन RHL 7 के अंदर हम लोग 4.4 version यूज कर रहे हैं, दोस्तो RHL 6 का default database जो होता था, वो होता था MySQL, लेकिन दोस्तो RHL 7 के अंदर एक नया database introduced किया गया था, that is MariaDB, RHL 6 के अंदर हम लोग booting file जो यूज करते थे, उसका version था grub 0.97, लेकिन RHL 7 के अंदर हम लोग grub का second version यूज कर रहे हैं, यानकी grub 2, second thing, RHL 6 की जो booting configuration files थी, वो root partition के अंदर, boot directory के अंदर, grub directory के अंदर, grub.cfg के नाम से save होती थी, इसी तरह, RHL 7 के अंदर, ये grub.conf के नाम से save होती है, second thing, RHL 6 के अंदर, parent process जो होता था, वो होता था, inid, और जिसकी process id होती थी, one, लेकिन RHL 7 के अंदर, parent process जो होता है, वो होता है, systemd, और इसकी भी process id जो होती है, वो one होती है, next, अगर हम लोग यहां पर discuss करें, firewall and port security, दोस्तो, RHL 6 के अंदर, हम लोग, IP tables command यूज करते थे, firewall और port को manage करने के लिए, लेकिन, RHL 7 के अंदर, एक नई command introduce की गई, firewall और port security को manage करने के लिए, that is, firewall D, next आता है, processor architecture, दोस्तो, RHL 6 जो है, वो 32 और 64, दोनों architecture में available था, लेकिन, RHL 7 जो है, वो केवल 64-bit architecture में ही available है, दोस्तो, अगर आप, RHL 6 के अंदर, IP address से related, या फिर LAN card से related, कोई भी configuration करना चाहते हैं, तो उसके लिए, हम लोग command use करते थे, setup, लेकिन, RHL 7 के अंदर, एक नई command introduce की गई, that is, nmcli, next, अगर हम लोग, difference यहाँ पर discuss करें, जैसे की, hostname, configuration file, दोस्तो, अगर आप, RHL 6 के अंदर, hostname change करना चाहते थे, तो उसमें हम लोग file use किया करते थे, root partition के अंदर, etc directory के अंदर, sysconfig directory के अंदर, network file, लेकिन, RHL 7 के अंदर, hostname change करने के लिए, या hostname store रखती है हमारी file, root partition के अंदर, etc directory के अंदर, hostname, दोस्तो, ये वो file होती है, hostname, जो की, RHL 7 के अंदर, hostname से related information save होती है, लेकिन, इसमें, एक another command use की गई, hostname ctl, दोस्तो, hostname ctl command के द्वारा, आप RHL 7 के अंदर, अपने hostname को change कर सकते हो, यानि के computer name को change कर सकते हो, इसके बाद, Linux 6 के अंदर, यानि के RHL 6 के अंदर, हम लोग service को start करने के लिए, restart करने के लिए, या फिर permanent on या off करने के लिए, हम लोग service command use किया करते थे, service command हम लोग use किया करते थे, किसी भी service को temporary base पर start, restart या status check करने के लिए, लेकिन permanent on या off करने के लिए, हम लोग command यूज किया करते थे, chk config, लेकिन दोस्तों, RHL 7 के अंदर, temporary और permanent status change करने के लिए, किसी भी service का, केवल एक single command ही use होती है, वो होती है, systemctl, systemctl के दुआरा आप, अगर systemctl space start space service name के थूँ आप किसी भी service को temporary base पर start कर सकते हो, या फिर systemctl space restart space service name के दुआरा किसी भी service को restart कर सकते हो, या फिर अगर आप permanent start करना चाहते हैं, तो उसके लिए systemctl space enable space demo name, कहने का मिनिंग यह है, कि जिस तरह RHL 6 के अंदर, हम लोग service और chk config command यूज करते थे, service को manage करने के लिए, लेकिन RHL 7 के अंदर केवल हम लोग systemctl command ही यूज करते हैं, दोस्तो next difference है, run levels को लेकर, देखे, जैसे के हम लोग RHL 6 के अंदर 7 run levels यूज किया करते थे, run level 1, sorry, run level 0 से start होता था, 0, 1, 2, 3, 4, 5 and 6, run level 0, power of, run level 1, single user mode, 2, multi user without networking, 3, multi user CLI, 4, not used, run level 5, GUI mode और RHL 6 हम लोग यूज करते थे, restart के लिए, लेकिन RHL 7 के अंदर, हम लोग run levels word यूज नहीं करते हैं, इसके अंदर हम लोग यूज करते हैं, run levels के लिए target word, targets as a run levels in RHL 7, देखे, इसमें हम लोग सबसे पहला जो target यूज करते हैं, यानि के run level यूज करते हैं, वो होता है, power of dot target, power of करने के लिए, rescue dot target, multi-user dot target, graphical dot target, reboot dot target, तो ये कुछ हम लोग targets यूज करते हैं, यानि के run levels यूज करते हैं, in RHL 7, लेकिन, नेक्स्ट आता है, user id information, दोस्तों जब आप लोगों ने देखा होगा, जब हम लोग RHL 6 के अंदर, कोई भी normal user create करते थे, उसकी user id start होती थी, वो 500 से start होती थी, और ये maximum हम लोग 60,000 तक create कर सकते थे, लेकिन RHL 7 के अंदर, जब भी हम लोग कोई भी normal user create करते हैं, उसकी user id start होती है, 1000 से, और ये maximum 60,000 तक जा सकती है, तो RHL 6 के अंदर user id start होती थी, 500 से, और RHL 7 के अंदर होती है, 1000 से, system user id, 12499 होती थी RHL 6 के अंदर, लेकिन RHL 7 के अंदर ये use होती है 12999, second thing, अगर आप RHL 6 के अंदर root का password reset करना चाते थे, तो उसके लिए हम लोग 1 append किया करते थे, तब हम लोग root का password reset कर सकते थे, लेकिन RHL 7 के अंदर हम लोग use करते हैं, rd.break, root का password reset करने के लिए, next आता है, अगर आप RHL 6 के अंदर reboot या power off करना चाते थे, तो हम लोग use करते थे, power off के लिए INIT 0, reboot के लिए INIT 6, लेकिन RHL 7 के अंदर हम लोग systemctl power off या फिर systemctl reboot use करते हैं, next, yum command के अंदर भी कुछ difference है दोस्तो, RHL 6 के अंदर हम लोग group को install करने के लिए हम लोग command use करते थे, group, sorry, yum space, group install, लेकिन RHL 7 में word वही है, लेकिन पीच में space use कर दिया गया है, yum space group space install, इसी तरहे, group की information लेने के लिए हम लोग command use करते थे, RHL 6 के अंदर, yum group info, RHL 7 में भी command वही है, लेकिन पीच में space दे दिया गया है, yum space group space info, next जो difference है दोस्तो, वो है file system check के लिए, file system check करने के लिए हम लोग command use करते थे, e2fsc के, in RHL 6 और RHL 7 में यह हो गई है, xfs underscore repair, RHL 6 के अंदर हम लोग system single partition का maximum size हम लोग use कर सकते थे, 50 TB तक, लेकिन RHL 7 के अंदर, यह increase हो के हो क्या है, 500 TB, sorry, यह सायद मैंने कुछ गलत बोला है, RHL 6 के अंदर हम लोग maximum 5 TB तक partition create कर सकते हैं, और इसके अंदर हम लोग 500 TB तक, तो दोस्तों, यह कुछ RHL 6 और RHL 7 के बीच में difference है,